नमस्कार मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के बारे में। आज की यह वीडियो आप सभी लोगों के लिए खास है, क्योंकि उपभोक्ता होने के नाते आप सभी को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं के अधिकार के बारे में जानना आवश्यक है। वस्तु या सेवाओं का उपभोग करने वाला हर एक व्यक्ति उपभोक्ता है। अब एक उपभोक्ता होने के नाते उपयोग में लाई जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं के बारे में उसकी गुणवत्ता, सामर्थ्य, मात्रा, शुद्धता, मूल्य आदि के बारे में जानने का आपको पूरा अधिकार है। उपभोक्ताओं के इन्हीं अधिकारों की रक्षा करने के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू किया गया, जो कि उपभोक्ताओं को वस्तुओं और सेवाओं के उपभोग से संबंधित अधिकार प्रदान करता है। इस अधिनियम के तहत एक व्यक्ति, फर्म, हिंदू अविभाजित परिवार और कंपनी सहित उनके द्वारा निर्माण की गई या बनाई गई वस्तुओं और सेवाओं का उपयोग करने के लिए खरीदता है तो वह अपने उपभोक्ता अधिकारों का पूर्ण रूप से उपयोग करने का अधिकारी है। यदि कोई भी दुकानदार उपभोक्ता के इन अधिकारों का हनन करता है, उपभोक्ता उस दुकानदार के खिलाफ उपभोक्ता न्यायालय में कानूनी कार्रवाई करने के लिए स्वतंत्र है। अब हम यह जानेंगे कि भारत में उपभोक्ताओं के अधिकार क्या हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत भारत में उपभोक्ताओं को वस्तुओं और सेवाओं के उपयोग संबंधित मुख्य छह अधिकार प्रदान किए गए हैं। ये छह अधिकार हैं। पहला, सुरक्षा का अधिकार। सभी प्रकार के खतरनाक वस्तुओं और सेवाओं से सुरक्षा का अधिकार। सूचित करने का अधिकार। सभी वस्तुओं और सेवाओं के प्रदर्शन और गुणवत्ताओं के बारे में सूचित करने का अधिकार। विकल्प का अधिकार। सभी वस्तुओं और सेवाओं को चुनने की स्वतंत्रता का अधिकार। शिक्षा का अधिकार। वस्तुओं और सेवाओं से संबंधित उपभोक्ता शिक्षा को प्राप्त करने का अधिकार। सुनवाई का अधिकार। उपभोक्ता हितों से संबंधित सभी निर्णय लेने की प्रक्रिया में सुनवाई का अधिकार। निवारण का अधिकार। जब भी उपभोक्ता के अधिकारों का उल्लंघन हो तो उसके निवारण का अधिकार। तो चलिए इन सभी अधिकारों को विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं, ताकि इन छह अधिकारों के बारे में और अच्छे से समझ में आए।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे सुरक्षा का अधिकार। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं को वस्तुओं और सेवाओं के उपयोग किए जाने के लिए सुरक्षा का अधिकार प्रदान किया गया है। सुरक्षा का अधिकार से मतलब यह है, जो वस्तु या सेवा हम अपने उपयोग में ला रहे हैं या लाने जा रहे हैं, क्या वह सुरक्षित है? हमें सुरक्षित वस्तु और सेवाओं का ही उपयोग करने का अधिकार है, जो कि यह अधिनियम हमें प्रदान करता है। स्वास्थ्य सेवा, फार्मास्यूटिकल्स और खाद्य सामग्री, ऑटोमोबाइल्स, हाउसिंग, डोमेस्टिक अप्लायंस और ट्रैवल आदि जैसे विशिष्ट क्षेत्रों पर लागू होता है। सुरक्षा का अधिकार हमें वस्तु और सेवाओं में कैसे लाना है, जैसे कि हम जब कोई भी वस्तु या सेवा का इस्तेमाल करने के लिए किसी भी दुकान से खरीदे तो उसके बारे में जान लें। जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक सामान लेते वक्त आईएसआई मार्क का ध्यान दें, बिना आईएसआई मार्क वाला कोई भी सामान ना लें। खाने से संबंधित सामग्री लेने से पहले उस सामग्री के पैकेट में उस सामान के बनने और समाप्त होने की तिथि ज़रूर देखें। दवा लेते समय दवा के पैकेट या बोतल में उत्पादन की तिथि और समाप्ति की तिथि अवश्य देख लें। अन्य आवश्यक सुरक्षा संबंधित बातों पर ध्यान दें। अब दूसरा अधिकार है सूचित करने का अधिकार। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं को सूचना का अधिकार प्रदान किया गया है। इस सूचना के अधिकार के तहत उपभोक्ता अपने उपयोग में लाए जाने वाले हर एक वस्तुओं और सेवाओं के बारे में जानने का पूर्ण अधिकार रखता है। जैसे वस्तु और सेवाओं की गुणवत्ता, मात्रा, सामर्थ्यता, शुद्धता, मूल्य आदि। इससे उपभोक्ता यह जान पाएगा कि जो वह वस्तु और सेवा का उपयोग करने जा रहा है, वह उसके लिए कितना लाभदायक होगा। सूचना का अधिकार हमें वस्तु और सेवाओं में कैसे लाना है, जैसे कि जब भी हम कोई वस्तु या सेवाओं का इस्तेमाल करने के लिए किसी भी दुकानदार से खरीदते हैं तो उसके बारे में जान लें। जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक सामान लेते समय उसके सुरक्षित होने के बारे में जान लें। खाद्य सामग्री लेते वक्त खाद्य में किन किन सामग्री का इस्तेमाल किया गया है, उत्पादन और समाप्ति की तिथि, गुणवत्ता आदि आवश्यक बातों को जानने का अधिकार है। जो दवा आप मेडिकल स्टोर से ले रहे हैं उस दवा के बारे में जानने का पूर्ण अधिकार है। वस्तु और सेवाओं के लेते समय उस वस्तु और सेवा में लगने वाला मूल्य जानने का पूर्ण अधिकार आपको है। अन्य वस्तु से सेवा संबंधित सूचना पाने का अधिकार। तीसरा अधिकार आता है विकल्प का अधिकार।
उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं को वस्तु और सेवाओं को चुनने का भी अधिकार प्रदान किया गया है। उपभोक्ता अपनी आवश्यकताओं, गुणवत्ता, सामर्थ्यता, शुद्धता और मूल्य के अनुसार वस्तुओं और सेवाओं को चुनने का पूर्ण अधिकार रखता है। विकल्प का अधिकार हम वस्तुओं और सेवाओं में कैसे उपयोग में ला सकते हैं, उसको जानेंगे। बाजार में, में कई दुकानें होती हैं जो एक ही समान गुणवत्ता के साथ अलग अलग मूल्यों में बेचती हैं। तो हमारे पास एक विकल्प होता है कि हम सामान उस दुकान से ले सकते हैं जहाँ पर दाम कम है और साथ में गुणवत्ता वाला सामान उपलब्ध है। यात्रा के लिए बहुत से साधन उपलब्ध हैं, उसमें से भी सेवाओं के आधार पर कुछ महँगे हैं और साथ में सस्ते भी हैं। तो हम अपनी आवश्यकता के हिसाब से यात्रा के लिए साधनों को चुन सकते हैं। मनोरंजन संबंधित सेवाओं का इस्तेमाल हम अपनी आवश्यकताओं और अपनी आमदनी के हिसाब से चुन सकते हैं। अब चौथा अधिकार आता है शिक्षा का अधिकार। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ता को शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया है। इस शिक्षा के अधिकार से उपभोक्ता अपने जीवन में उपयोग में लाए जाने वाली हर एक वस्तु सेवाओं के बारे में पूर्ण रूप से जानने का अधिकार रखता है। उपभोक्ता जो वस्तु या सेवा अपने उपयोग में लाए जाने के लिए खरीद रहा है, क्या वह सुरक्षित है, इसके बारे में जानने का पूर्ण अधिकार रखता है। पांचवा अधिकार है सुनवाई का अधिकार। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं को सुनवाई का अधिकार भी प्रदान किया गया है। यदि वस्तु या सेवाओं के इस्तेमाल से उपभोक्ता को किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान होता है तो वह उस वस्तु और सेवा से हुए नुकसान की क्षतिपूर्ति के लिए उपभोक्ता न्यायालय में कानूनी कार्रवाई कर सकता है। उपभोक्ता की सुनवाई के लिए अधिनियम के तहत उपभोक्ता न्यायालय का गठन किया गया है, जो कि वस्तु और सेवा संबंधित विवादों की सुनवाई करता है। ये उपभोक्ता न्यायालय तीन स्तर पर है, जैसे कि जिला उपभोक्ता विवाद निवारण फोरम, राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण फोरम और राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण।
ये सब
सभी उपभोक्ता न्यायालय अपने अपने क्षेत्राधिकार के तहत कार्य करती हैं और उपभोक्ताओं को उचित न्याय प्रदान करती हैं। छठा अधिकार है निवारण का अधिकार। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं को वस्तु और सेवाओं से संबंधित अनुचित व्यापार प्रथाओं और उपभोक्ता के शोषण के खिलाफ निवारण का अधिकार भी प्रदान करती है। यदि कोई भी दुकानदार उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत प्रदान किए गए अधिकारों का और उपभोक्ताओं के हितों का हनन और शोषण करता है तो उसके खिलाफ उपभोक्ता स्वयं उपभोक्ता न्यायालय में कानूनी कार्रवाई कर उचित न्याय प्राप्त कर सकता है।
उपभोक्ता की शिकायतों के निवारण के लिए उपभोक्ता न्यायालयों का गठन किया गया है, जो कि तीन स्तर पे हैं, जिला उपभोक्ता फोरम, राज्य उपभोक्ता फोरम और राष्ट्रीय उपभोक्ता फोरम। 20 लाख तक रकम वाले विवाद के निवारण की सुनवाई जिला उपभोक्ता न्यायालय में होती है। 20 लाख से अधिक एक करोड़ से कम रकम वाले विवाद के निवारण की सुनवाई राज्य उपभोक्ता फोरम में होती है। एक करोड़ से अधिक रकम वाले विवादों के निवारण की सुनवाई राष्ट्रीय उपभोक्ता न्यायालय में होती है। तो दोस्तों, यह वीडियो रही उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ताओं के अधिकार के बारे में। ऐसे ही वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।